Everyone, welcome to my channel CBSE History and Social Science. Today we will discuss class 10 Geography chapter 1st MCQ question. आज के इस वीडियो में हम क्लास टेंथ के पहले चैप्टर संसाधन रिसोर्सेज के मल्टीपल चॉइस का क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ध्यान से देखिए इस वीडियो को, और साथ ही साथ अगर इस पूरे चैप्टर को बारे में जानना चाहते हैं आप तो इसी चैनल पर इस चैप्टर का वीडियो भी अवेलेबल है, जिसका डिस्क्रिप्शन आपको नीचे लिंक पे मिल जाएगा, तो उसको देखकर पूरे चैप्टर की भी जानकारी आप ले सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। आज के इस वीडियो में पहला क्वेश्चन है हमारा, they are gifts of nature which satisfy human needs. They are, वे हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं, प्रकृति के उपहार हैं और हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं। वे क्या हैं? A commodity, a thing, resources और नन ऑफ देम। तो सीधा सिंपल सा इसका आंसर है, ये प्रकृति के उपहार जो मनुष्य के काम में आते हैं उन्हें संसाधन या रिसोर्स कहते हैं। तो option C will be the correct answer. दूसरा है resources which can be renewed again, वे संसाधन जिन्हें फिर से पुनः प्राप्त किया जा सकता है क्या कहा जाता है? A natural resource, B potential resource, C renewable resource और डी स्टॉक। तो वे संसाधन जो पुनः प्राप्त हो जाते हैं, फिर से प्राप्त हो जाते हैं, उन्हें रिन्यूएबल या नवीकरणीय संसाधन कहा जाता है। तो option C will be the correct answer. फिर थर्ड है, in which year the first world earth summit was held. कौन से वर्ष में प्रथम विश्व पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन किया गया था? 1990, 91, 92, 93। तो प्रथम विश्व सम्मेलन का आयोजन 1992 वर्ष में हुआ था, उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। अगला question, where was the first world earth summit held? पहला विश्व पृथ्वी सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? A Rio de Janeiro Brazil, B Kyoto Japan, C Paris France और डी न्यूयॉर्क यूएसए। तो पहला जो अर्थ समिट 1992 में हुआ था विश्व पृथ्वी सम्मेलन, वो ब्राजील के रियो डी जेनेरो शहर में आयोजित किया गया था। तो इसका आंसर होगा option A Rio de Janeiro Brazil. फिर आता है fifth question, which soil is known as cotton soil? किस मिट्टी को कपासीय मिट्टी भी कहा जाता है, जो कपास के उपयोग में आती है वो मिट्टी कौन सी है जहां कपास के लिए बहुत अच्छी खेती की जा सकती है? Red soil, B arid soil, C mountain soil और डी ब्लैक सोइल। तो ब्लैक सोइल वो आंसर है। काली मिट्टी कपास के लिए बहुत उपयुक्त मानी जाती है। Black soil will be the correct answer. It is known also as cotton soil. फिर आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। Soil can be conserved by, soil को संरक्षित किया जा सकता है इनमें से कौन से उपाय से? A cutting of trees, B overgrazing, C planting of trees और डी एक्सेसिव माइनिंग।
पेड़ों को काटकर, ज़्यादा चराई करके, पेड़ों को लगाकर और माइनिंग की गतिविधियों को या खनन की गतिविधियों को बढ़ाकर। तो पेड़ लगाकर जो है सोइल कंजर्वेशन किया जाता है, इसलिए planting of trees will be the correct answer of this question. फिर आता है seven question, land degradation due to over irrigation can be seen in the states of. भूमि क्षरण जो है अधिक सिंचाई की वजह से इनमें से कौन से राज्यों में देखा जा सकता है, यानी अधिक सिंचाई के कारण कौन से राज्यों में भूमि का क्षरण या भूमि का खराब होना जो है, अनुपजाऊ होना है, वो देखा जा रहा है। Option A Punjab Haryana, B Assam, C Orissa और डी मिजोरम। तो भारत में सबसे अधिक सिंचाई की सुविधा, सुविधा जो है वो पंजाब हरियाणा में है। वहाँ बहुत सारी कैनाल्स है, बहुत सारे रिवर्स है। तो इन दोनों ही राज्यों में जो है over irrigation is the main cause of land degradation. यहाँ पर जो है लैंड डिग्रेडेशन का ये मेन कारण है। फिर आते हैं eighth question, which one of the following is an example of biotic resource. इसमें से कौन सा एक जैविक संसाधन है? Rock, B mountain, C mineral और डी फ्लोरा। तो जैविक संसाधन वो संसाधन होते हैं जिनमें लाइफ होती है। रॉक, माउंटेन और मिनरल्स में लाइफ नहीं है। फ्लोरा यानी जितने भी प्लांट्स हैं, ट्रीज हैं, they are called flora. तो यहाँ पर option D will be the correct answer. फिर khadar is a type of, khadar किसका एक प्रकार है? ब्लैक सॉइल का, एलुवियल सॉइल का, लैटरल लेटराइट सॉइल का या डेजर्ट सॉइल का, रेगिस्तानी मरुस्थलीय मिट्टी का। तो खादर और बांगर जो है वो एलुवियल सॉइल के टाइप्स हैं, दोमट मिट्टी के टाइप्स हैं। तो इसका आंसर होगा बी, एलुवियल सॉइल। फिर टेंथ है, which one of the following is an example of non renewable resource. इनमें से कौन सा अनवीकरणीय संसाधन है? A solar energy, B tidal energy, C petroleum और डी हाइडल एनर्जी। तो जितने भी ये ए, बी और डी हैं, ये तीनों तो रिन्यूएबल रिसोर्स हैं। तो यहाँ पर जो है पेट्रोलियम है वो रिन्यूएबल नहीं है, पेट्रोलियम अनवीकरणीय संसाधन है, खत्म होने वाला है, इसलिए C will be the correct answer of this question. इसके बाद हम चलते हैं question number 11, which of the following is not classified on the basis of status of development. इसमें विकास के आधार पर कौन सा संसाधन का एक प्रकार नहीं है? विकास के आधार पर potential resource, developed stock resource, reserve resource और डी रिन्यूएबल रिसोर्स। तो पोटेंशियल रिसोर्स या संभाव्य संसाधन, डेवलप्ड स्टॉक रिसोर्स जो है और रिजर्व रिसोर्स, ये तीनों ही on the basis of development के क्लासिफाइड हैं, जबकि रिन्यूएबल रिसोर्स जो है वो जो है इसका टाइप नहीं है, इसलिए नवीकरणीय संसाधन जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, फिर आता है question number 12, the resources which can be used for personal use. ऐसे संसाधन जो व्यक्तिगत उपयोग में लाए जा सकते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? ए कम्युनिटी या सामुदायिक संसाधन, बी व्यक्तिगत इंडिविजुअल संसाधन, C national resource, D international resource. ऐसे संसाधन जो पर्सनल यूज में आते हैं उन्हें व्यक्तिगत या इंडिविजुअल संसाधन कहा जाता है, निजी संसाधन कहा जाता है। तो option B will be the correct answer. फिर आता है 13 question, the unfit land caused by gullies is called. वो जमीन या क्षेत्र जो गली के इरोजन की वजह से, गली अपरदन की वजह से जो है अवला अवनालिका अपरदन की वजह से खराब हो जाता है, उसे क्या कहा जाता है? ए खादर, बी बांगर, सी बैडलैंड और रैविन, या डी रेगुर। तो unfit land caused by gullies is called badland, ठीक है, या रैविन्स उन्हें कहा जाता है। तो option C will be the correct answer इसका। In which one of the following state is terrace cultivation practice? Terrace cultivation जो है सीढ़ीनुमा खेती इनमें से कौन से राज्यों में की जाती है? तो सीढ़ीनुमा खेती उन राज्यों में की जाएगी जहां पर पहाड़ी ढाल होते हैं। तो पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश ये तीनों ही प्लेन हैं, मैदानी इलाके हैं, तो यहाँ पर ये नहीं हो सकती। उत्तराखंड जो है भारत का एक ऐसा राज्य जो पहाड़ी है, तो वहाँ पर टेरेस कल्टिवेशन होगी। ठीक है, फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, the development in the present time should not compromise with the needs of the future generation. विकास जो है वर्तमान की आवश्यकताओं के साथ समझौता न करते हुए भविष्य की आवश्यकताओं को भी पूरा करे, इस तरह की चीज को क्या कहा जाता है? इसे क्या कहा जाता है? ए रिसोर्स कंजर्वेशन, संसाधन संरक्षण, बी टेरेस कल्टीवेशन, सीढ़ीनुमा खेती, सी सस्टेनेबल डेवलपमेंट, सतत पोषणीय विकास, या डी शेल्टर बेल्ट्स, ठीक है, रक्षक मेखला। तो ऐसा विकास जो वर्तमान के साथ साथ भविष्य की आवश्यकताओं को भी पूरा करे उसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट या सतत पोषणीय विकास कहा जाता है। तो option C will be the correct answer of this question. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर आता है question number 16, coal, iron ore, petroleum, diesel etcetera are the examples of. कोयला, लोहा, पेट्रोलियम और डीजल ये किसके उदाहरण हैं? Biotic resource, abiotic resource, renewable resource और नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स। तो कोयला, पेट्रोलियम और डीजल ये तीनों तो बायोटिक रिसोर्स के लग रहे हैं, लेकिन आयरन ओर जो है वो बायोटिक नहीं है, अबायोटिक है, इसलिए बायोटिक नहीं हो सकते। आ, फिर ये सारे सब रिन्यूएबल भी नहीं है, ये है नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स, अनवीकरणीय संसाधन, ये सब खत्म होने वाले हैं, तो D will be the correct answer of this question. फिर आता है question 17, which of, which one of the following term is used to identify the old and new alluvial respective, respectively. इनमें से कौन सी टर्म का यूज नई और पुरानी जो है दोमट मिट्टी या एलुवियल सॉइल के लिए किया जाता है? ऑप्शंस ए खादर और तराई, बी तराई और बांगर, सी बांगर एंड खादर और डी तराई एंड द्वार्स। तो जो पुरानी दोमट मिट्टी होती है उसे बांगर कहा जाता है और जो नई दोमट मिट्टी बाढ़ द्वारा लाई गई मिट्टी जो उपजाऊ मिट्टी होती है एल्यूवियल मिट्टी, उसे जो है खादर कहते हैं। तो बांगर एंड खादर ये इसका जो करेक्ट आंसर होगा, ये एल्यूवियल सॉइल्स के ही टाइप हैं और ये आपको याद भी रखना है, old is Bangar and new is khadar. ठीक है, फिर आता है which one of the following soil is the best for cotton cultivation. कौन सी मिट्टी कपास की कृषि के लिए सबसे उपयुक्त है? Red soil, black soil, laterite soil और एल्यूवियल सॉइल। तो कपास की कृषि के लिए सबसे बेस्ट टाइप की मिट्टी जो होती है वो हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, वो होती है ब्लैक सॉइल। तो black soil will be the correct answer of this question. फिर आते हैं how much target percentage of forest area in the country according to the national forest policy. राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार भारत देश में कितने प्रतिशत वन होने चाहिए, टारगेट परसेंटेज कितना है? 33, 37, 27 और 31। तो टारगेट परसेंट जो है नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी के अकॉर्डिंग वो 1/3 डिसाइड किया गया, यानी 33% है। तो option A will be the correct answer. फिर आते हैं 20वां question, which type of soil develops due to high temperature and evaporation. कौन सी मिट्टी जो है बहुत अधिक गर्मी और वाष्पीभवन के कारण विकसित होती है, कौन सी मिट्टी उससे बनती है? तो हाई टेम्परेचर जो है वो और इवापोरेशन की प्रोसेस सबसे ज़्यादा होती है डेजर्ट एरिया में, जहाँ पर जो मिट्टी पाई जाती है that is arid soil. तो इसका आंसर होगा मरुस्थली मिट्टी, एरिड सॉइल। ठीक है, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर आता है the resources which are found everywhere are known as. ऐसे संसाधन जो सभी जगह पाए जाते हैं उन्हें कौन सा संसाधन कहा जाता है? Ubiquitous, non renewable, human made resource और नन ऑफ the above. तो यूबिक्विटस या सर्वव्यापी संसाधन जो होते हैं वो ऐसे होते हैं जो हर जगह मिलते हैं, लोकलाइज जो है वो स्थानिक संसाधन होते हैं, कहीं कहीं मिलते हैं। तो ऑप्शन ए यूबिक्विटस यानी सर्वव्यापी संसाधन इसका जो है सही आंसर होगा। The following is और are the non renewable resources. इनमें से कौन से जो हैं वो नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स हैं, अनवीकरणीय संसाधन है? A coal, B petroleum, C natural gas और डी ऑल ऑफ the above. तो यहाँ कोयला भी अनवीकरणीय है, पेट्रोलियम भी है, नेचुरल गैस भी है, तो सभी तीनों जो है अनवीकरणीय है, इसलिए option D will be the correct answer. फिर आता है balancing the need to use resources and also conserve them for the future is called. ठीक है, वर्तमान रिसोर्सेज का बैलेंस बनाते हुए उन्हें भविष्य के लिए बचाना, उसे क्या कहा जाता है?
Sustainable development, resource conservation, resource development और ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट। तो भविष्य के लिए संसाधनों को बचाना और अभी जो है संसाधनों का संरक्षण करना, इसे कहा जाता है सतत पोषणीय विकास यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट। तो A will be the correct answer. फिर how much percentage of land is plain in India, Bharat में कितने प्रतिशत भूमि जो है वो समतल मैदान है? 41, 45, 43 और 47। तो भारत में जो डेटा है अकॉर्डिंग उसके अनुसार है 43% ऑफ लैंड इज प्लेन। फिर आता है name the soil type which is widely found in western Rajasthan. उस मिट्टी का नाम बताइए जो राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्रों में पाई जाती है, पश्चिमी क्षेत्रों में पाई जाती है। Black soil, alluvial soil, arid soil और रेड सॉइल। तो राजस्थान का मैक्सिमम पार्ट जो है वो डेजर्ट है, तो वहाँ जो मिट्टी पाई जाती है that is मरुस्थलीय मिट्टी या एरिड सॉइल। ठीक है, तो C will be the correct answer. फिर आते हैं क्वेश्चन नंबर 26, area sown more than once in an agriculture year plus net sown area is known as. तो वो क्षेत्र जो वर्ष में एक से अधिक बार जोता जाता है और उसमें जो है, अ, <clears throat> नेट सोन एरिया को भी जोड़ा जाता है, तो उसे क्या कहा जाता है? फैलो लैंड, अनुपयोगी भूमि, ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया, सकल फसल भूमि, क्रॉप्ड एरिया फसल भूमि, या फिर ग्रेजिंग लैंड, चरागाह। तो ऐसा एरिया जो वर्ष में एक से अधिक बार जो जाता, जोता जाता है उसे कहा जाता है ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया। तो option B will be the correct answer. ठीक है, फिर है the ocean resource beyond 200 nautical miles is classified under which zone. समुद्री संसाधन जो 200 नॉटिकल माइल से बाहर होते हैं उन्हें इनमें से किस कैटेगरी में रखा जाता है? A exclusive economic zone, export processing zone, special economic zone और नन ऑफ दिस। तो वो एरिया जो 200 नॉटिकल माइल से बाहर होता है that is exclusive economic zone, जो है आर्थिक क्षेत्र से बाहर के होते हैं। तो इसे ए जो है ऑप्शन इसका सही होगा। 28 question, consider the following three statement and identify what is it. इन तीनों वाक्यों का ध्यान से अध्ययन कीजिए और बताइए कि ये क्या है। Identification and inventory of resources, पहचानना और संसाधनों की सूची बनाना। दूसरा, evolving a plan structure with appropriate technology, skill and institutional setup. ठीक है, एक ऐसी कार्य योजना द्वारा जिसमें तकनीकी कौशल और आधारभूत संरचना का निर्माण करना। और तीसरा है matching the resource development plan with the overall national plan development. Resource development plan यानी संसाधन विकास योजना और राष्ट्रीय विकास योजना को साथ में लेकर चलना। इन तीनों ही बिंदुओं को क्या कहा जाता है? रिसोर्स कंजर्वेशन, संसाधन संरक्षण, बी सस्टेनेबल गोल्स, ठीक है, सतत पोषणीय उद्देश्य, एजेंडा 21 या डी रिसोर्स प्लानिंग या संसाधन योजना। तो भारत में संसाधन की जो योजना है उसके तीन पार्ट हैं। पहले उनकी सूची तैयार करना, फिर उसके लिए आधारभूत ढांचा स्ट्रक्चर तैयार करना, और तीसरा जो है राष्ट्रीय विकास योजना को संसाधन विकास योजना से मैच करना। तो ये तीनों ही जो है वो रिसोर्स प्लानिंग का पार्ट है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। ठीक है, रिसोर्स प्लानिंग बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर आता है question number 29, which of the following soil is more common in Piedmont plains such as Duars, chaos and Tarais. इन में से कौन से प्रकार की मिट्टी जो है पिडमोंट प्लेन्स जो है उन क्षेत्रों में जिन्हें दुआर्स, केओस या तराई कहा जाता है उनमें पाई जाती है? Black soil, laterite soil, alluvial soil और रेड सॉइल। ठीक है, कौन सी मिट्टी इन क्षेत्रों में पाई जाती है? तो यहाँ जो पहाड़ी ढालों के नीचे वाले क्षेत्रों में जो मिट्टी पाई जाती है वो तो वो होती है लैटराइट सॉइल। तो option B will be the correct answer. फिर आते हैं which soil is also known as regur soil. कौन सी सॉइल को रेगुर सॉइल भी कहा जाता है? ब्लैक, रेड, एल्यूवियल और लैटराइट सॉइल। तो ब्लैक सॉइल को ही रेगुर सॉइल कहा जाता है। तो option A will be the correct answer. फिर the running water cuts through the clay soil is soil is called as. बहता हुआ पानी जो क्ले मिट्टी जो होती है उसको काट कर चला जाता है उसे क्या कहा जाता है? Badland, gullies, deltas, none of this. तो बहते हुए पानी के द्वारा जो मिट्टी का कटाव होता है उसे अवनालिका अपरदन या गली अपरदन कहा जाता है, गली इरोजन। तो B will be the correct answer. Which aimed at achieving global sustainable development, वैश्विक सतत पोषणीय विकास को अचीव करने का प्रोग्राम इनमें से कौन सा है? Agenda 21, resource conservation, gross cropped area और सॉइल कंजर्वेशन। तो वैश्विक जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट को अचीव करने का जो प्लान है उसे एजेंडा 21 कहा जाता है, जो कि वर्ल्ड अर्थ समिट में डिसाइड किया गया था, फर्स्ट वर्ल्ड अर्थ समिट में, तो उसे एजेंडा 21 कहते हैं। फिर इसके बाद नेक्स्ट आता है the lower horizon of the arid soil is occupied by kankar due to increasing. जो आ, <clears throat> मिट्टी का जो कंकर वाली मिट्टी का जो नीचे का भाग होता है वो कंकर से होता है, बना हुआ होता है। एरिड सोइल का, मरुस्थली मिट्टी का नीचे का भाग जो है कंकरों से बना रहता है। तो ये कंकर जो है किस कारण बनते हैं? कैल्शियम कंटेंट की वजह से, पोटाश कंटेंट की वजह से, लाइम, पोटाश और फॉस्फोरस कंटेंट की वजह से, या फॉस्फोरस कंटेंट की वजह से। तो एरिड सोइल में ये जो कंकरों का निर्माण है वो होता है कैल्शियम कंटेंट की वजह से, उसमें कैल्शियम की मात्रा होने की वजह से ये जो है कंकर बनते हैं। तो option A will be the correct answer of this question. और इसी के साथ आज के सभी महत्वपूर्ण 33 क्वेश्चन चैप्टर 1 रिसोर्स चैप्टर से पूरे होते हैं। आशा है आपको ये क्वेश्चन आगामी परीक्षाओं में बहुत उपयोगी रहेंगे, बहुत महत्वपूर्ण रहेंगे। और इसी के साथ आज के इस वीडियो को समाप्त करते हैं।
Thank you for watching my video. Don't forget to like, comment, share and subscribe to my channel. और इस चैप्टर से रिलेटेड अगर वीडियो देखना है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है उस पर क्लिक कर सकते हो, पूरा चैप्टर को भी आप जान सकते, पढ़ सकते हैं। तो thank you, have a nice day to all, good bye.